दरखास्त की खास पेसकस मैं बिलाल एमन टूड़ाज तक नीउस पर आपका स्वागत करता हूँ आज हम पुन्हाना उकमंडल के गाउं जमालगड में पहुँचें यहां पर एक गरीब परिवार के साथ में एक पलांट मालिक दुआरा जो इनकी जबरन दो एकट जो जमीन है वो यानि कि उसमें अवेद रूप से कबज़ा किया हुआ है उसमें यानि की चार दिवारी वगेरा कर रखी है तो हमारे साथ यह पीडित परिवार है यह हमें बता तो कितनी जमीन है वहां पर हमारा अठार किला पड़ रहा है किस कब से दाब रखें तीन साल होगी किसका पर क्रैसर रहा है तो ऐसे कैसे यानि कोई किसी की जमीन पर कब्जा कर लेगा वह ऐसे कर लिया जी मैंने लट गें साधी करी जी अच्छा और उसने मुल गई में तो अच्छा पहले कि आपको लालज दिया गया है नाम नाम बता रहे हैं कि लटके कि साधी के लिए गुली बंद में आपको लाके दूंगा जो इस तरीके से इनको नकली गुली बंद जो उसने लाके दे दिया है और इनकी जमीन पर जो कब्जा कर लेक लेडिज भी हमारे साथ हैं यह हमें बताएंगी आखिरकार ऐसे कैसे हुआ आपको पहले इसके बारे में यानि कि दो ड़ाई साल से पता नहीं चला कि गुलीबंद इस तरीके से इसमें कोई नकली दे दिया है तो कितनी जमीन भी आपकी दबाई रखी दो कोई फसल होई उसे कुछ ना है उसे कुछ ना होड़ा है तो इनसे आपने कहा नहीं हमारी जमीन वापिस परो के दिवाने तो दबंग पना पर हमार जयान लोग आप की जमीन दी जाए आप जमीन दी जाए खालिक नहां चैनल के आपको बता दूगी जहां यानिकी क्रेसर पलांटों से जहां परदूसन फैलता है इनकी फसलें जो खराब हो रही है किसानों की और यहां तक जो है इस तरीके से एक वेक्ती के खेत करीब दो के खेत में अवेद जो तरीके से जो दिवार लगा दी गई है और यहां तक बता रहे हैं कि कोई लेना देना इनका था कि इनके लड़के की साधिये में कोई गुल याई परिवार के पहले पागल बनाए गया इस तरीके से लालस दिया गया कि आप यहां यानि की मुझे दिवार कर लेने दो इनकी जबर जस्ति कवजा कर लिया अब पिडित परिवार यानिकी आला पर सक्राव बार मांग नापूर नहीं और इस पीड़ित परिवार की जमीन को दबंग से कब तक खाली करवाता है